Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
क्या रॉबर्ट वाडरा अमेठी से चुनाव लड़ने जा रहे हैं? कल आपने देखा रॉबर्ट वाडरा ने बयान दिया, उन्होंने अमेठी से चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की। इसी पर कुछ क्लैरिटी ज़रूर आनी चाहिए, इसलिए हमारे साथ उत्तर प्रदेश के इंडिया टुडे के स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, उनसे बात करेंगे कि भाई प्रशांत, कितनी सच्चाई है इस बात में? रॉबर्ट वाडरा ने तो कह दिया, लेकिन कितना दम है इस बात में कि क्या अमेठी, जहां अभी एकदम गुमनामी बनी हुई है, अमेठी और रायबरेली दोनों में ही, वहां से कौन चुनाव लड़ेगा? क्या रॉबर्ट वाडरा लड़ेंगे?
देखिए, जितना मेरी जानकारी है निधि, मेरे ख्याल से रॉबर्ट वाडरा फ़िलहाल तो उत्तर प्रदेश से चुनाव नहीं लड़ने जा रहे और ये कोई पहली बार इच्छा नहीं जताई रॉबर्ट वाडरा ने। मुझे ध्यान है रॉबर्ट वाडरा इससे पहले भी चुनाव लड़ने की इच्छा जता चुके हैं और प्रियंका गांधी का ससुराल जो है वो मुरादाबाद है, तो ये भी बड़ी चर्चा रही है कि प्रियंका गांधी क्या मुरादाबाद से चुनाव लड़ सकती हैं, रॉबर्ट वाडरा कभी मुरादाबाद से चुनाव लड़ सकते हैं। तो अब ये चर्चा होने लग गई कि रॉबर्ट वाडरा अमेठी से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। जो मेरी जानकारी है, मुझे नहीं लगता कि रॉबर्ट वाडरा फ़िलहाल अमेठी से चुनाव लड़ने जा रहे हैं या गांधी परिवार उनको लड़ाने जा रहा है। ये रॉबर्ट वाडरा की इच्छाएं पहले भी रही हैं, लेकिन गांधी परिवार ने, हाँ
लेकिन इस वक्त पे, मतलब चुनाव के वक्त में इस तरह का बयान जारी करने का मतलब क्या है?
देखिए, अब उनके अपने पॉलिटिकल एम्बिशंस हो सकते हैं, हर किसी के होते हैं, और वो ऐसे परिवार से आते हैं जिसका एक बड़ा राजनीतिक पृष्ठभूमि है, तो उसमें कोई बुराई नहीं है। हर किसी का अपना एक मतलब एक अपनी एम्बिशन हो सकते हैं, अपना एम हो सकता है, लेकिन चुनाव तो आखिरी में पार्टी ही लड़ाती है। तो जो मेरी जानकारी है वो ये है कि फ़िलहाल तो कांग्रेस ने ऐसा कुछ मन नहीं बनाया है कि उन्हें उत्तर प्रदेश से रॉबर्ट वाडरा को लड़ाना है चुनाव, और कम से कम अमेठी से तो नहीं लड़ाना है चुनाव, जितनी मेरी जानकारी है। अब लास्ट मोमेंट पे कुछ मिरेकल हो जाए या कुछ तय ना हो पाए, क्योंकि बेसिकली ये इशू कैसे शुरू हुआ मैं आपको बता दूं कि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को लेकर असमंजस बरकरार है। भारत जोड़ो यात्रा के वक्त भी ये असमंजस बरकरार था, आपने तो शायद उस वक्त यूपी में कवर भी की थी यात्रा, जो मुझे ध्यान है, और ये असमंजस अभी भी बरकरार है। तो इस वजह से ये बड़ा तेज़ी से फैला कि क्या राहुल गांधी अगर अमेठी से नहीं लड़ते हैं तो क्या प्रियंका गांधी लड़ेंगी, या फिर प्रियंका गांधी रायबरेली से नहीं लड़ती तो कौन लड़ेगा। तो ये बड़ा तेज़ी से एक तरीके से बहुत कन्फ्यूज़न फैला। अब ये नया एक लाइन आ गई है क्या रॉबर्ट वाडरा लड़ने जा रहे हैं चुनाव, उन्होंने एक बयान भी दिया। लेकिन जो मेरी जानकारी है फ़िलहाल तो रॉबर्ट वाडरा वहाँ पे कांग्रेस उनको नई टिकट देने जा रही है। टिकट अगर देना भी होगा, अगर राहुल प्रियंका नहीं लड़ते हैं तो और लोगों को दे देंगे। हो सकता है कि अमेठी के आसपास जो सीटें हैं उनके वहाँ के नेताओं को दे दें या किसी लोकल लीडर को दे दें। नाम तमाम लोग के चल रहे हैं। अमेठी में एक दीपक सिंह हैं पूर्व एमएलसी, उनका नाम चल रहा है। आराधना मिश्रा मोना जो विधायक हैं उनका नाम चल रहा है। प्रमोद तिवारी का नाम चल रहा है। रायबरेली से KL Sharma का नाम चल रहा है। तो इस तरह के 4-5 नाम चलते रहते हैं यूपी में। लेकिन रॉबर्ट वाडरा अमेठी या रायबरेली से चुनाव लड़े जाएंगे, इसको लेकर मेरे पास तो कोई क्लैरिटी नहीं है और मुझे नहीं लगता निधि की कांग्रेस रॉबर्ट वाडरा को अमेठी से चुनाव लड़ाने जा रही है, जितनी मेरी जानकारी है।
जी, और मैं कहूँगी कि अगर रॉबर्ट वाडरा नहीं तो क्या राहुल गांधी अमेठी या रायबरेली दोनों की बात कर लेते हैं, अमेठी और रायबरेली दोनों ही जगह पर अब तक कोई स्पष्टीकरण, कोई क्लैरिटी पार्टी की तरफ से नहीं आया। उस बीच रॉबर्ट वाड्रा का एक बयान अचानक से आ जाता है। क्या सीरियसनेस है इन दोनों सीट्स को लेकर जो बैस्टन हुआ करते हैं या थे कांग्रेस पार्टी के?
निश्चित तौर पे बेस्टन अभी भी हैं, आप ये नहीं कह सकते, भले ही चुनाव अमेठी से इस बार पिछली बार राहुल गांधी हार गए हों, लेकिन सोनिया गांधी ने 2019 में रायबरेली जीत लिया था। और पॉलिटिक्स में मतलब कुछ भी परमानेंट नहीं होता है, पॉलिटिक्स में चीज़ें बदलती रहती हैं। वो बेस्टन था और बेस्टन में सेंधमारी हुई, वहाँ पर अब बीजेपी के एमपी यानी स्मृति ईरानी वहाँ पर जीती हूँ 2019 में। 2024 में भी सबको राहुल गांधी वर्सेस स्मृति ईरानी के मुकाबले का ही इंतज़ार है। बीजेपी के भी तमाम लोग चाहते हैं कि चुनाव में तो मज़ा तभी आएगा, समाजवादी पार्टी के लोग भी तमाम चाहते हैं, लेकिन राहुल गांधी की ओर से अभी तक कुछ क्लैरिटी नहीं हो पाई है। असल में राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की टीमें जो फीडबैक उनको देती हैं, वो लोग मुझे लगता है बहुत पॉजिटिव फीडबैक या उस तरीके का अभी तक नहीं दे पाए हैं कि जिस वजह से उन लीडर्स ने ये मन बनाया हो अमेठी या रायबरेली लड़ने का। जबकि अभी भी वहाँ की जनता, वहाँ का काडर राहुल गांधी को ही लड़ाना चाहता है अमेठी में, वहीं प्रियंका गांधी को ही लड़ाना चाहता है रायबरेली में। लेकिन अब तो देखना ये है कि ये काडर की बात ये लोग सुनते हैं या नहीं सुनते हैं, या फिर जो लोग इनके लिए इंटरनल सर्वेस कर रहे हैं या जो उनकी कोर टीम है उनकी सुनते हैं।
लेकिन प्रशांत, आपके सूत्र क्या कहते हैं इसको लेकर? क्या प्रियंका गांधी पे या राहुल गांधी पे कोई दबाव है, कार्डर की तरफ से प्रेशर है?
मेरे ख्याल से निधि बहुत दबाव है, जितनी मेरी जानकारी है दबाव ठीक ठाक है, दोनों पर ठीक ठाक है। प्रियंका गांधी पर तो काफ़ी दबाव है रायबरेली से लड़ने का, क्योंकि राहुल गांधी कम से कम वायनाड तो चुनाव लड़ ही रहे हैं, लेकिन प्रियंका गांधी को लेकर तो अभी क्लैरिटी है नहीं कि वो चुनाव लड़ेंगे भी कि नहीं लड़ेंगी। और अगर गांधी परिवार का कोई भी सदस्य रायबरेली अमेठी चुनाव नहीं लड़ता है, बड़ा नेगेटिव मैसेज जाएगा। ये मैसेज बीजेपी क्रिएट करेगी कि मैदान ही छोड़ दिया। वहीं समाजवादी पार्टी भी चाहती है कि गांधी परिवार रायबरेली अमेठी ना छोड़े, ज़रूर लड़े, कम से कम 2 में से एक सीट पर तो लड़े ही लड़े, ताकि ये नेगेटिव मैसेजिंग ना जाए। अगर वो लोग छोड़ते हैं, वो अपना गढ़ छोड़ते हैं, तो बड़ी नेगेटिव मैसेजिंग यूपी में चली जाएगी, क्योंकि यूपी के बड़े नेता अगर चुनाव ही नहीं लड़ेंगे, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, अखिलेश यादव को लेकर क्लैरिटी नहीं है, मायावती चुनाव नहीं लड़ रही हैं, तो फिर आप विपक्ष में फिर क्या कर रहा है विपक्ष? जयंत चौधरी तो खैर अब सत्ता के साथ आ गए है ना, लेकिन जो बाकी नेता हैं वो चुनाव नहीं लड़ेंगे तो फिर यूपी में नैरेटिव नहीं क्रिएट हो पाएगा।
जी जी।
निधि,
और कुल मिलाकर अगर कहें प्रशांत, जो हमारा शुरुआत में सवाल ये था कि क्या रॉबर्ट वाड्रा ने जो बयान दिया है उसके बाद एक बार फिर चर्चा हो रही है कि अमेठी से चुनाव लड़ सकते हैं, इच्छा जाहिर की है, लेकिन जवाब यही कि कुछ दम नहीं है इस बात में कि रॉबर्ट वाड्रा जो है वो अमेठी से चुनाव लड़े। बहुत बहुत शुक्रिया प्रशांत आपका जुड़ने के लिए।
शुक्रिया।
तो ऐसी तमाम खबरें आपको News Tak पर मिलती रहेंगी।